हेलो दोस्तों, नमस्कार। स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Uttarakhand GK very easy tricks में। तो दोस्तों, जिन भी दोस्तों का अभी हाल ही में जो बहुत सारे हमारे एग्जाम्स के रिजल्ट आए हैं उनमें चयन हो गया है, उन सभी लोगों को हार्दिक शुभकामनाएँ। और दोस्तों, आज की इस वीडियो के माध्यम से आप लोगों से मैं एक रिक्वेस्ट करना चाहूँगा, क्योंकि मुझे कई अभ्यर्थियों के कॉल्स या मैसेजेस प्राप्त हो रहे थे कि सर बहुत सारे अभ्यर्थी ऐसे हैं जिनका पहले से बहुत सारे विभागों में चयन हो रखा है, फिर भी उन्होंने फॉरेस्ट गार्ड का फिजिकल दिया और वो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन कराने जाएँगे, जिस कारण उनकी सीट या जो वेटिंग आ सकती है उसमें वेटिंग आने में प्रॉब्लम होगी और उनका सिलेक्शन नहीं हो पाएगा। तो उसी के संबंध में दोस्तों, आज मेरा जो भी चयनित अभ्यर्थी हैं, बहुत सारे अभ्यर्थियों का हाई कोर्ट में चयन हो गया है, बहुत सारे अभ्यर्थियों का प्रवर्तन सिपाही, आबकारी सिपाही में चयन हो गया है, बहुत सारे लोगों का दोस्तों जेई में चयन हो गया है, मैकेनिकल में, इलेक्ट्रिकल में या आबकारी प्रवर्तन सिपाही में, जेई सिविल में बहुत सारे अभ्यर्थियों का चयन हो गया है, या पहले से बहुत सारे लोग कनिष्ठ सहायक या विभिन्न विभागों में कार्यरत हैं। उन सभी लोगों से मेरा हार्दिक निवेदन है दोस्तों कि अगर आप लोग पहले से किसी विभाग में कार्यरत हैं और अभी आपका फॉरेस्ट गार्ड का फिजिकल भी निकला हुआ है, तो आप लोग फॉरेस्ट गार्ड का फिजिकल देने ना जाएँ, ताकि जो हमारे अभी अभ्यर्थी बचे हुए हैं पीछे के, जिनका कुछ एक नंबर या point seven five, point two five, point one zero, point one three इस टाइप से पॉइंटों से सिलेक्शन रुक गया है, उन लोगों को भी जॉब मिल सके। देखिए दोस्तों, आप लोग पहले से जॉब्स में हैं और मुझे ऐसा नहीं लगता कि कोई भी अभ्यर्थी हाईकोर्ट की जॉब छोड़ के या प्रवर्तन सिपाही या आबकारी सिपाही की जॉब छोड़ के फॉरेस्ट गार्ड को ज्वाइन करेगा। तो अगर आप दोस्तों डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन कराने जाते हैं तो हो सकता है कि आपके डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन कराने की वजह से कोई जो अभ्यर्थी अभी सिलेक्शन ले सकता था वह वंचित रह जाए, क्योंकि वेटिंग लिस्ट भी तभी आती है जब अधिकतर कैंडिडेट अपना डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में ना जाएं, क्योंकि उतना तक वो वेरिफिकेशन आयोग के हैंडओवर रहता है। अगर आयोग के द्वारा विभागों को फाइल भेज दी जाती है तो उसके बाद विभाग के द्वारा तय किया जाता है कि वेटिंग लिस्ट आएगी या फिर नहीं आएगी। तो दोस्तों, मेरा आप सभी लोगों से यह हार्दिक निवेदन है कि अगर आप पहले से किसी विभाग में चयनित हैं, आपका सिलेक्शन हो रखा है, आपकी ज्वाइनिंग हो चुकी है या आपकी ज्वाइनिंग भविष्य में होने वाली है, तो आप फॉरेस्ट गार्ड का डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन देने ना जाएं, जिससे कि जो अभ्यर्थी अभी बचे हुए हैं जिनका नाम वेटिंग लिस्ट में आ सकता है उनको भी जॉब मिल सके। ठीक है, इससे पहले भी दोस्तों हमने मुहिम चलाई थी, जब फिजिकल चल रहा था उस टाइम पर भी हमने बोला था कि जिन लोगों का विभिन्न विभागों में सिलेक्शन हो रखा है वो लोग फिजिकल देने ना जाएँ, लेकिन तब भी कुछ अभ्यर्थी हमारा फिजिकल देने चले गए थे। ठीक है, तो अभी उनका फाइनली सिलेक्शन भी हो गया है। तो उन सभी लोगों से मैं ये निवेदन करता हूँ कि दोस्तों आप अपने छोटे भाइयों के बारे में भी सोचिए, क्योंकि आप लोगों की तो जॉब लग रखी है, आप लोग ऐसा भी नहीं है कि आप लोग फॉरेस्ट गार्ड में आएंगे हाईकोर्ट छोड़ के, आबकारी प्रवर्तन सिपाही छोड़ के। अगर आप उसे छोड़ के ज्वाइन करना चाहते हैं तो निश्चित ही आप फिजिकल देने जाएँ, लेकिन अगर आप हाईकोर्ट में ही जॉब करना चाह रहे हैं अभी फ़िलहाल, या फिर अभी आप किसी और पोस्ट कोड में आपका चयन हुआ है उसमें ही जॉब करना चाह रहे हैं, तो प्लीज़ फॉरेस्ट गार्ड का फिजिकल देने ना जाएं, जिससे जो उसके लोअर अभ्यर्थी हैं जो अभी वेटिंग में आ सकते हैं उनकी भी लिस्ट आ जाए। क्योंकि देखिए दोस्तों, हो सकता है कि फॉरेस्ट गार्ड की ये नई रिक्वायरमेंट अभी जारी हो गई है तो विभाग के द्वारा वेटिंग लिस्ट जारी ना की जाए। अगर आप डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन करा देते हैं, फिर आप विभाग में ज्वाइन नहीं करते हैं, तो उस कंडीशन में वेटिंग आने के चांसेस फिर हमारे वहाँ पे कम हो जाते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर आप लोग ये विशेष ध्यान रखें और अपने छोटे भाइयों के लिए भी कुछ करें। मेरा आप लोगों से यही निवेदन है। धन्यवाद।